Hello everyone, welcome back to Bhumika Ki Kitchen. तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही हेल्दी बर्फ़ी की recipe लेकर आई हूँ। ये जो बर्फ़ी है इसको मैंने लौकी से बनाया है और इसमें मैंने बिल्कुल भी घी या ऑयल का यूज़ नहीं किया है। तो अगर आपको ये मेरी हेल्दी बर्फ़ी की recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लगभग वन के जी की लौकी ले ली है। तो आप बर्फ़ी बनाने के लिए बहुत ही बड़ी और हार्ड लौकी मत लीजिएगा, बस छोटी सी और सॉफ्ट लौकी लीजिएगा। इसके बाद मैंने इसके किनारे के दोनों पार्ट्स को कट कर दिया है और अभी इसे हम अच्छी तरह से छील लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने लौकी को अच्छी तरह से छील लिया है और इसे मैंने अच्छे से वॉश कर दिया था। अभी इसे हम ग्रेट कर लेंगे। तो हमारी लौकी के जो बीज हैं वो बहुत ही छोटे-छोटे से थे, एकदम सॉफ्ट से, तो मैंने उसको निकाला नहीं है। अगर आपकी लौकी के बीज थोड़े से हार्ड या बड़े हैं तो आप इसे बीज से कट करके उसके बीज निकाल लीजिएगा, इसके बाद ही उसे ग्रेट करिएगा। तो यहाँ पर मैंने सारी लौकी को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और अभी हम इसका पानी नहीं निकालेंगे, हम lauki ki barfi ऐसे ही बनाएंगे। तो यहाँ पर गैस पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है। तो आप जिस भी कढ़ाई में इसे बनाएं तो वो मोटे तले की होनी चाहिए। तो देखिए इसमें मैंने बिल्कुल भी घी या ऑयल कुछ भी नहीं डाला है, मैंने ऐसे ही लौकी को डाल दिया है कढ़ाई में। अभी एक बार इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे। तो अभी हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड कर लीजिए। आप चाहें तो इसे गुड़ से भी बना सकते हो, गुड़ को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़कर इसमें डाल सकते हैं, या फिर गुड़ का जो पाउडर आता है उससे इसे बना सकते हैं। पर अभी इसे मैंने चीनी से बनाया है और चीनी डालने के बाद ये देखिए इसमें कितना पानी छोड़ दिया है। तो अभी हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और इसको हम बीच में चलाते हुए थोड़ी-थोड़ी देर में इसका सारा पानी सुखा लेंगे। तो देखिए इसका काफ़ी पानी सूख गया है, पर अभी इसमें थोड़ा सा पानी बचा हुआ है तो उसको भी हम सुखा लेंगे।
तो ये देखिए, अभी इसका सारा पानी सूख चुका है। तो अभी हम इसी स्टेज पर इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो हमारी लगभग वन के जी लौकी थी तो उस हिसाब से हम इसमें सौ ग्राम मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो आप कोई भी मिल्क पाउडर इसमें डाल सकते हैं और मिल्क पाउडर डालकर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। और अभी हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। अगर मिल्क पाउडर डालने के बाद आपको इसमें थोड़े बहुत लम्स दिख रहे हैं तो वो लगातार चलाने से अपने आप ही ख़त्म हो जाएँगे। तो अभी इसमें मैंने थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है। आप चाहें तो इसे बिना फूड कलर के भी बना सकते हैं। और इसे हम लगातार तब तक चलाते हुए पकाएँगे जब तक कि ये कढ़ाई ना छोड़ने लगे और जमने वाली कंसिस्टेंसी पे ना आ जाए। तो ये देखिए, ये बिल्कुल कढ़ाई को छोड़ने लगा है। तो अभी हम क्या करेंगे कि गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और हमें जिस प्लेट में या थाली में इसे जमाना है उसमें हम थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसके बाद हम इसको उसमें डाल देंगे मिश्रण को प्लेट में या थाली में और उसे अच्छी तरह से फैला लेंगे। तो ये जो बर्फ़ी है, ये बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनाई जाती, ये थोड़ी सी मोटी ही होती है। तो उसी हिसाब से आप इसे फैलाइएगा। और ये देखिए, ये अच्छी तरह से फैल गई है। तो अभी हम इसको एक दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। तो एक दो घंटे हो गए थे तो अब भी ये अच्छे से सेट हो गई है। तो अभी इसे हम कट कर लेते हैं। तो आप अपने मनपसंद शेप में से कट कर लीजिए, जो भी आपको शेप पसंद है। तो ये देखिए हमारी कितनी अच्छी बर्फ़ी बनी हुई है और ये बहुत हेल्दी भी है। तो आप इसे एक की जगह दो पीस भी खा सकते हो। तो आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये हेल्दी सी lauki ki barfi आप ज़रूर बनाइएगा। Thank you.